हेलो एवरी, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं discrete fourier transform, इसे शॉर्ट में dft भी कहते हैं। आज इसका हम Introduction देखेंगे। Introduction में क्या क्या देखेंगे, इसका बस फॉर्मूला देखेंगे, कैसे इसका फॉर्मूला आता है, ये कहाँ से आया, ठीक है। तो जो हमारा discrete fourier transform है ये कहीं से नहीं आया, ये केवल dtft से आया। अगर dtft की हम सैम्पलिंग कर देते हैं तो हमें मिलता है dft, बस याद रखना है, अगर dtft की हम सैम्पलिंग कर देते हैं तो हमें मिलता है dft। तो इसमें ये जो डी discrete fourier transform है ये क्या होता है, पीरियोडिक होता है और डिस्क्रीट होता है। अगर पीरियोडिक है तो इसका कुछ पीरियड होगा, मान लिया पीरियड इसका कैपिटल एन है, ठीक है। तो इसके, इसका हम जो फॉर्मूला देखने वाले हैं, कैसा होता है फॉर्मूला इसका, एक्स ऑफ के जो होता है, ठीक है, इसका जो डी एक्स एन का वो कैसा होता है, एन इक्वल्स टू ज़ीरो से लेके n minus one x of n e raise to the power minus j two pi by n k n, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ समझो, जो हमारा ये एक्स ऑफ के मिला ये क्या पीरियोडिक प्लस डिस्क्रीट है ये, और यहाँ पे जो ये एक्स ऑफ एन है ये भी क्या कैसा होता है, पीरियोडिक प्लस डिस्क्रीट, ठीक है। यहाँ जो ये के लिखा, इस के, के, के कहाँ से कहाँ तक जा सकता है, के जो होता है हमारा ज़ीरो से लेकर एन माइनस वन तक जा सकता है, ठीक है। ये होगा के की डोमेन। आगे देखते हैं इसी तरीके से, अगर हम इसी इसमें हम क्या करते हैं, इसको सिंपल बनाने के लिए ये जो e raised power minus j two pi by n है, इसको एक फैक्टर के इक्वल मान लेते हैं, जिसे कहते हैं हम twiddle factor. Let e raise to the power minus j two pi by n को हमने मान लिया, क्या मान लिया, ओमेगा एन, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं हम, ट्विडल फैक्टर। क्या है ये, ट्विडल फैक्टर, ट्विडल फैक्टर। इसी देखो, अगर मैं इस वाली वैल्यू को इस फॉर्मूले में रख दूं तो ये फॉर्मूला कितना क्या हो जाएगा, x of k is equals to n zero से लेकर n minus one, n minus one तक क्यों जा रहा है, क्योंकि उसमें एन एलिमेंट है। X of n X of n omega n raise to the power k n हो जाएगा ये, ठीक है। हमने क्या कर दिया, इस वाले फैक्टर को ओमेगा एन मान लिया, ठीक है। तो ये ओमेगा एन की पावर के एन हो जाएगा, ओमेगा एन का, सो इसको डब्लू डब्लू से कह सकते हो, ठीक है, बस यही याद रखना। तो आगे देखो, अब इसका यहाँ से फॉर्मूला जनरेट कर लेंगे, एक जनरल फॉर्मूला। तो पहले क्या करते हैं, इस समीशन को ओपन कर दो। ओपन कैसे करेंगे, एन की वैल्यू जीरो रखो, वन रखो, टू रखो, ऐसे एन माइनस वन तक रखो, तो ये किसमें रिड्यूस हो जाएगा, सॉरी एक्स ऑफ के किसके इक्वल आ जाएगा। बस ये देखते रहो कि कैसे फॉर्मूला आ रहा है, ठीक है, बस ये इंपॉर्टेंट है, बाकी का मैं जब क्वेश्चन आएँगे तब बताऊंगा। तो एन बराबर जीरो लगाओ पहले इसमें, तो एक्स ऑफ जीरो हो जाएगा, और ये ओमेगा जब भी रखो ओमेगा एन की पावर एन की जगह जीरो लगाया तो के इंटू जीरो, ठीक है। अभी बस ये देखते रहो कि कैसे मैं फॉर्मूला इसको बना के ला रहा हूँ। ओमेगा एन की पावर के इंटू वन हो जाएगा जब एन बराबर वन रखा, अब टू रखो ऐसे ही तो हो जाएगा ओमेगा एन की पावर के इंटू टू। ऐसे ये चलता चले जाएगा। इसमें कितने एलिमेंट आएंगे, कहाँ पे खत्म हो रहा होगा, एन माइनस वन पे, तो एन की जगह एन माइनस वन रख दो, x of n minus one omega n की power k into n minus one. यहाँ तक बात समझ आई होगी। आगे देखते हैं अब क्या करना है, इस फॉर्मूले को जनरलाइज कर लो। के की जो वैल्यू हमें पता ही है, जीरो से लेके एन माइनस वन तक जा सकती है। तो बस पहला के बराबर जीरो लगाओ, फिर k equals to one, k equals to two, ऐसे ही करके दो, दो तीन इक्वेशन बना लो। तो दो तीन इक्वेशन बना लेते हैं। तो पहला के इक्वल्स टू जीरो लगाओ, तो ये फॉर्मूला कैसे बन जाएगा। अब हम मेन फॉर्मूला जनरेट कर रहे हैं यहाँ से। ये नीचे एन लिखा ना, इसके पीरियड को बता रहा हूँ, इसलिए नीचे लिख लिया हमने याद करने के लिए, ठीक है। जीरो इंटू जीरो, के की जगह जीरो लगा रहा हूँ पूरी इक्वेशन में ऊपर वाली में, ठीक है। इसी इक्वेशन में लगाऊंगा मैं ऊपर वाली में, हर बार के इक्वल्स टू वन लगाऊंगा, फिर ऐसे ही। पहले अभी जीरो लगा रहा हूँ, जीरो इंटू वन ये हो जाएगा जीरो इंटू टू, इसी तरीके से x of n minus one और zero into n minus one, ठीक है। अब के इक्वल्स टू वन लगाओ, इसी इक्वेशन में लगाता चलूँगा बस, एक बार फॉर्मूला बन जाए हमारा काम बन जाएगा। X of zero omega n raise to the power, k की जगह वन लगा रहा हूँ तो वन इंटू ज़ीरो, बाद में शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा कैसे याद रखना, ठीक है, फॉर्मूले को। एक्स ऑफ वन, ये के वन इंटू वन हो जाएगा, X of two omega n, और ये कितना आएगा one into two, X of n minus one, और ये कितना आया one into n minus one. अब टू लगाओ के की जगह सेम फॉर्मूले में, बाद तीन चार, अ, वो टर्म जनरेट कर लो, उससे ही काम बन जाएगा अपना। तो एन बराबर अब टू, के बराबर टू लगा रहा हूँ तो two into zero X of one omega n two into one X of two omega n two into two X of n minus one omega n, ये हो जाएगा two into n minus one, ठीक है। इसी इक्वेशन में रख रहा हूँ। अब बहुत सारी रख ली तो आप जनरल फॉर्मूला, अ, लास्ट में रख दो जो लास्ट वैल्यू है, ठीक है। इसी तरीके से एन की के की value N last n minus one तक होगी, तो ये हो जाएगा हमारा formula X of n minus one, K की, के की जगह एन माइनस वन लगा दो पूरी इक्वेशन में, ये हो जाएगा पहला एल में X of zero omega n के, अ, ये n minus one into zero, ठीक है, X of one omega n और n minus one into one, X of two omega n, next n minus one into two, ऐसे ही चलता चले आएगा। लास्ट में यहाँ पे देखो और X of n minus one omega n, K की जगह लगा रहे हैं एन माइनस वन, तो ये हो जाएगा n minus one n minus one, ठीक है। यहाँ तक ये इक्वेशन आ गई। अब देखो इन इक्वेशन को अगर मैं मैट्रिक्स फॉर्म में लिखूं तो कैसे दिखेंगे ये? अगर मैं इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखता हूँ तो ये किस तरीके के दिखेंगे? X of zero, X of one, X of two, dot dot dot, X of n minus one, एक बड़ी लंबी चौड़ी सी मैट्रिक इधर।
और इधर ये, यहाँ पर इसको रिलेट करके देखो जो मैं बना रहा हूँ, x of n minus one, ठीक है। यहाँ पे देखो ये एक चीज रिपीट हो रही है, x of zero, x of one, x of two, x of zero, x of one, ये इस टाइप से रिपीट हो रही है, ठीक है। तो इस वाले इस चीज़ को मैंने इधर लिख लिया। अब ये जो ओ, ओमेगा एन की पावर चल रही है इन सबको इस पहले इसमें लिख दो, ठीक है। पहला इधर से लिखो, पहली इस वाले को देखो, ओमेगा एन की power zero into zero, omega n raise to power zero into zero, ठीक है। मैं केवल मल्टीप्लाई करता हूँ, जीरो इंटू जीरो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ऐसे ही zero, then zero into one फिर से zero, then zero into two again zero, ऐसे dot dot dot, then last में omega into zero into n minus one again zero. ऐसे uh, इस वाले पे आ जाओ आप, ओमेगा एन की power one, one into zero तो ये हो जाएगा जीरो, ऐसे one into one omega one, omega n की पावर अगला कितना हो जाएगा, वन इंटू टू, टू हो जाएगा। ऐसे डॉट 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 लगा देता हूँ, ओमेगा एन की power one into n minus one तो यहाँ पर आ जाएगा एन माइनस वन, ठीक है। नेक्स्ट आ जाए अगली लाइन में, इसमें टू इंटू जीरो तो जीरो ही रहेगा, then two in two into one यानी टू, टू इंटू टू यानी फोर, लास्ट में क्या होगा, टू से मल्टीप्लाई हो रहा होगा, two into n minus one, ऐसे डॉट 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 लगा दिए हमने, ठीक है। नीचे की तरफ लास्ट वाली लाइन पर आया और जीरो के एन माइनस वन से करेंगे अगेन जीरो, ऐसे ही यहाँ पर आ जाएगा, ये वन से करेंगे एन माइनस वन की तो एन माइनस वन ही रहेगा, टू से करेंगे तो कितना आ जाएगा, two into n minus one, two into two, अरे two n minus one dot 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 omega n कहाँ से जाएगा, n minus one, n minus one तक, n minus one, n minus one, अरे यार ये थोड़ा सा इसको इरेज कर देता हूँ यहाँ पे, इरेजर, ठीक है, यहाँ पे एन माइनस वन लिख देते हैं, N minus one N minus one, ठीक है। ये मैट्रिक्स थोड़ा इधर आ गया यहाँ तक समझ, ये N minus one into N minus one. यहाँ पे ध्यान से देखो, ये सब ऊपर जो हमने बनाया था फॉर्मूला, ये सब ऐसे लिख दिया। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो ये जो मैट्रिक्स है इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, एन रो है इसमें, ठीक है, एन रो है, इसका कलर थोड़ा वो कर लेता हूँ, इसमें एन रो है, एक ही कॉलम है। यहाँ पे क्या कितना है, N row into N column, N ही रो है ना, देख लो जीरो से शुरू हो रहा है एन माइनस वन तक जा रहा है, तो जीरो से एन माइनस वन मतलब एन, एन रो हुई। ऐसे ही कॉलम भी जीरो से लेकर एन माइनस वन तक जा रहा है तो एन कॉलम हुई। ऐसे यहाँ पे एन रो हो गया इंटू एन कॉलम, ठीक है। तो ये बीच वाली मैट्रिक्स जो रहेगी स्क्वायर मैट्रिक्स रहेगी। इसी चीज़ को मैं कैसे लिख सकता हूँ जनरल फॉर्मूला, तो जो हमारा एक्स आया है वो omega n into small x आया, ये आ गया मेरा फॉर्मूला, ठीक है। ऐसे करके याद रख सकते हैं। इसी से जो भी हमें क्वेश्चन दे रखा होगा, एक्स ऑफ एन दे रखा होगा, ओमेगा एन की वैल्यू हमें पता ही है। देखो अब मैं बताता हूँ तुम्हें ट्रिक, यहाँ तक बात खत्म हो गई आज का Introduction. अब मैं ये जो बीच वाले मैट्रिक्स है इसको याद करने का ट्रिक बताता हूँ कैसे याद करना। देखो पहला जो रो है, पहला रो देखो या पहला कॉलम देखो, उसमें ओमेगा एन की पावर जीरो आ रहा है, तो ये हर हर एक उसमें आएगा क्वेश्चन में, ठीक है। तो इसमें कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, ये तो ओमेगा एन की पावर जीरो हर एक में वन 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 हो जाएगा डायरेक्टली। पहला उसका तो कोई भी टेंशन नहीं है, ठीक है। ओमे इसमें सब में जीरो आ रहा है, तो बाहर वाले यानी पहले रो पहले कॉलम में, सॉरी पहले जो पहला रो है और पहला कॉलम है उसमें तो ओमेगा एन की पावर जीरो ही रहेगा। उसके बाद देखो आगे क्या हो रहा है, इसे देखो वन का टेबल चल रहा, वन टू थ्री फोर ऐसे एन माइनस वन तक जाएगा, तो वन का टेबल चल रहा था इसमें, ठीक है, उसके नीचे तो याद हो गया वन का टेबल, ठीक है। आगे वाले में देखो टू का टेबल, टू फोर ऐसे ही सिक्स आएगा, एट आएगा, टू का टेबल चलता चले आएगा, इसमें टू का टेबल। अगली रो में थ्री का टेबल, ओमेगा एन की power three, three six two nine twelve इस टाइप से, ठीक है, थ्री का चलता जाएगा। ऐसे ओमेगा एन की पावर फोर एट ट्वेल्व इस टाइप से चलता चले जाएगा, लास्ट में four into N minus one. ऐसे लास्ट वाला देखो ओमेगा एन माइनस वन, फिर टू से मल्टीप्लाई, फिर थ्री से, ऐसे कर करके चले आएगा एन माइनस वन तक, ठीक है। तो बस ये समझ लो, आ, पहले वाले में वन का की मल्टीप्लाई, टू का मल्टीप्लाई, थ्री का मल्टीप्लाई, फोर का मल्टीप्लाई, ऐसे करके चलता चले आएगा, ठीक है। मैं इस तरीके से याद रखता हूँ, आपको कोई और तरीका पता हो तो याद करने का उस तरीके से कर लेना। मेरा तरीका यही है, पहला बाहर के दोनों पे जीरो रहता है फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम पे, अंदर वन का टेबल, फिर टू का टेबल अगली लाइन में, अगले में फिर थ्री का टेबल, फोर का टेबल, इस तरीके से चलते चले जाता है, ठीक है। इसी तरीके से अगले जो अगला जो हमारा वीडियो आएगा, जो सेकंड वीडियो होगा, उसमें हम देखेंगे इसका साइज जनरेट करेंगे, ठीक है। ओमेगा जब टू बाई टू की मैट्रिक्स आ जाए तो उसकी वैल्यूज़ हम याद रख सकते हैं, ठीक है। टू टू बाई टू की, थ्री के लिए, फोर के लिए, इस टाइप से हम नेक्स्ट वीडियो में उसको बनाएंगे, ठीक है। फिलहाल तो ये फार्मूला याद रखना, एक्स एन जो होता ओमेगा इंटू एक्स होता। फिर पहले वीडियो में इतना ही। Okay, thank you. Next video में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ।